आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ matar paneer की रेसिपी। matar paneer बहुत तरीक़ों से बनाया जाता है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं matar paneer को बनाने के, और जितने भी तरीके हैं इसको बनाने के, ये खाने में बहुत ही डिलीशियस लगता है। आज मैं इस रेसिपी को अपने तरीके से बनाकर दिखाऊंगी। मतलब इस matar paneer को आप होटल रेस्टोरेंट के matar paneer से कंपेयर बिल्कुल कर सकते हो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए पैन में मैंने एक टेबलस्पून ऑयल डाल दिया है। ऑयल को गर्म कर लेंगे और इसके बाद इसमें हम दो मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने रफली चॉप करके डाल दिया है। अब इनको हल्का सा हमें ट्रांसलूसेंट करना है, यहाँ पर इनका कलर चेंज बिल्कुल नहीं करना है। तो इन्हें एक मिनट के लिए मैंने चला लिया है यहाँ को, यहाँ पर प्याज को, और प्याज हमारी हल्की ट्रांसलूसेंट हो चुकी है। बस अब हम बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। अब इसमें जाएगा एक चम्मच लहसुन को मैंने ग्रेट करके डाला है, साथ ही एक चम्मच अदरक को भी ग्रेट करके डालेंगे। आप चाहे तो अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल सकते हैं। तो चलाएंगे इनको, एक बार मिक्स करेंगे और इसमें अब हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ की टमाटर को मैंने यहाँ पर काट कर डाल दिया है। इसी के साथ में इसमें हम नमक ऐड कर देंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। एक हरी मिर्च को काट कर डालेंगे और एक बार मिक्स करेंगे सभी चीज़ों को। और अब हम इन्हें पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है इस वक्त। अब हम इनको क्या करेंगे, ढककर दो मिनट के लिए सॉफ्ट कर लेंगे। तो दो मिनट हो चुकी है, सारी चीज़ें बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है। यहाँ पर इनको मैश नहीं करना है, मतलब दो मिनट चला लिया इतना काफ़ी है। बस अब क्या करेंगे, गैस को बंद करेंगे और इनको ठंडा करके हमें ब्लेंड कर लेना है। एक फाइन प्यूरी बनाकर इनकी हमें तैयार करनी है। जब इस तरीके से प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को भूनते हैं गरम तेल में, इसका जो है टेस्ट वो काफ़ी बढ़ जाता है। वैसे तो आप इन सारी चीज़ों को कच्चा ही ब्लेंड कर सकते हैं, इस वाले स्टेप को आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इस प्रोसेस से जो है टेस्ट काफ़ी इन्हेंस हो जाता है, जो खाने में काफ़ी टेस्टी लगेगा, एकदम रेस्टोरेंट जैसा। तो प्यूरी को यहाँ पर हमने तैयार कर लिया, एक बाउल में डाल देंगे इसे। और अब एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पर कढ़ाई में ऑयल गरम कर लिया है। ऑयल को गर्म करने के बाद में इसमें हम आधा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा क्रैकल हो चुका है और इसी के साथ में एक बढ़िया सा कलर इसमें लाने के लिए मैंने दो टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। इस वक्त हल्दी ऐड बिल्कुल नहीं करेंगे और बस जो प्यूरी है उसे ऐड कर देंगे। प्यूरी को ऐड करके एक बार मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। अब कुछ मसाले ऐड करेंगे, दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और एक बार इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से।
तो मैंने यहाँ पर ढककर एक मिनट के लिए इनको पका लिया है। और इस वक्त हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे, जो मैंने एक चौथाई चम्मच डाली है। ज़्यादा हल्दी का यूज़ नहीं करना है आपको। और अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। थोड़ा सा मुझे नमक कम लग रहा था। अगर आपने स्वाद अनुसार नमक पहले ही ऐड कर दिया है तो इस वक्त डालने की ज़रूरत नहीं है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। और बस अब इसको हम ढककर छोड़ देंगे तकरीबन दो मिनट के लिए। यहाँ पर मसालों को खूब अच्छे से भूनना है, आपको पकाना है बढ़िया से। और ये देखिए, तेल सेपरेट हो रहा है ऊपर मतलब अच्छे से तेल जो है फ्लोर कर रहा है। एक बार मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, मसाले बिल्कुल अच्छे से भुन चुके हैं, क्वांटिटी भी कम हो गई है मसालों की। अब मैंने यहाँ पर एक कप मटर ली है, ताज़ी मटर मैंने ली है। आप चाहे तो फ्रोज़न मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये ताज़ी मटर डालकर हम जो है इसे तकरीबन दो मिनट के लिए पकाएँगे। तो देखिए, मटर हमारी सॉफ्ट हो चुकी है। अब इस वक्त हम इसमें पानी ऐड करेंगे। मैंने एक कप पानी इसमें ऐड किया है और पानी डालने के बाद में मैंने इसको दो मिनट के लिए और पका लिया है ढककर। तो एक बार चलाएँगे इसको हम, ताकि कढ़ाई में ये मसाला जो है, ग्रेवी हमारी चिपके ना। और फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम पर ही रखा है। अब मैंने यहाँ पर 250 ग्राम के करीब पनीर लिया है। पनीर के पीसेस जो है मैंने मीडियम साइज़ के काट कर ले लिए हैं, क्यूब्स में काट लिया है और इस तरह के मीडियम पीसेस मैंने रखे हैं। ये घुलते नहीं है ग्रेवी में जाकर। अब ये सारे पीसेस हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको हम हल्के हाथ से चलाएँगे। तो यहाँ पर इसको मैं देसी तरीके से बना रही हूँ, बिल्कुल लिमिटेड चीज़ों का इस्तेमाल करके, जो खाने में बिल्कुल इसमें देसी टच आपको लगेगा वो मेंटेन होना चाहिए, जो देसी टच है इसका, और ये खाने में काफ़ी डिलीशियस लगेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, तेल जो है बिल्कुल कैसे फ्लोर कर रहा है। एकदम ज़बरदस्त matar paneer बनी है, बिल्कुल देसी अंदाज में हमने इसे बनाया है। ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है, सिर्फ लिमिटेड मसालों का ही इस्तेमाल किया है। तो बस यहाँ पर मैंने इसको पका लिया है, बहुत अच्छे से तेल सेपरेट होने लगा है। तो अब मैंने इसमें गरम मसाला ऐड किया है तकरीबन एक चौथाई चम्मच के करीब। साथ ही हरा धनिया हम इसमें ऐड कर देंगे और एक बार इसको मिक्स करेंगे। और फाइनली अब मैं इसमें कसूरी मेथी डालूँगी। तो यहाँ पर क्रश करके आप कसूरी मेथी को भी ऐड कर दें और बस इसको मिक्स करके फाइनल इसको ढककर हम एक मिनट के लिए पकाएँगे।
और अब हम इसकी करते हैं प्लेटिंग। तो आप इस मटर पनीर को होटल रेस्टोरेंट की मटर पनीर से बिल्कुल कंपेयर कर सकते हैं। इसे आप रोटी, राइस, नान, पराठा या पूरी के साथ में इंजॉय कर सकते हैं। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज देखते रहने के लिए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो कैसी लगी आज की रेसिपी आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ।